हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों नो कोचिंग नो टेंशन। जी हाँ दोस्तों, घर बैठे तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल कोचिंग की तरह। चलिए दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक क्या है उस टॉपिक पे चलते हैं। दोस्तों class twelve math NCERT part one chapter three matrix. Matrix मतलब सर दोस्तों आव्यूह एक्सरसाइज प्रश्नावली जो है तीन दशमलव एक में कुछ क्वेश्चन बताएंगे, थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन करके दोस्तों छोटा छोटा वीडियो डालते रहेंगे और आपको जो क्वेश्चन ना आए वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उनका फिर से क्वेश्चन को रिपीट करके आपका अलग से एक वीडियो बना के डाल सकता हूँ। चलिए दोस्तों, तब चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन क्या है मैट्रिक्स का, अब प्रश्न तीन दशमलव एक का आव्यूह का, वो देखिए। तो पहला क्वेश्चन है कह रहा है कि आव्यूह दो पाँच नौ माइनस सात पैंतीस माइनस दो पाँच बटे दो बारह रूट थ्री वन माइनस पाँच सत्रह के लिए ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना? आव्यूह की कोटि, अवयवों की संख्या और आव्यूह एक तीन दो एक एक तीन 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 दो चार और दो तीन, इन सभी का संख्या ज्ञात करना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे ज्ञात किया जाता है। आपको एक आसान सा शानदार सा ट्रिक के साथ बताएंगे जैसे कि आपको समझ में आ जाए। चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। तो पंक्तियों की संख्या हम लिख लिए, पंक्तियों की संख्या यम, माना पंक्तियों की संख्या यम है तो यम कितना है तीन। देखिए दोस्तों ये पंक्ति ये पंक्ति है एक दो तीन और ये स्तंभ है एक दो तीन चार। हाँ दोस्तों पंक्ति यम बराबर तीन और स्तंभ यन एक दो तीन चार, चार हो गया, स्तंभ यन बराबर चार आ गया। तो चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन जो बोल रहा है उसको चलिए देखते हैं। आव्यूह की कोटि पूछ रहा है। हाँ दोस्तों कोटि पूछ रहा है ना, तो कोटि बराबर होता है आव्यूह की कोटि लिखिए, आव्यूह की कोटि बराबर, कोटि बराबर आव्यूह की कोटि बराबर यम गुणे यन। हाँ दोस्तों यम गुणे यन, पंक्तियों की संख्या गुणे स्तंभों की संख्या होता है। आव्यूह की कोटि जो होता है पंक्तियों की संख्या गुणे स्तंभों की संख्या। तो यम जो है कितना तीन है और फिर एन कितना चार। हाँ दोस्तों तो जो हमारे आव्यूह की कोटि होगा तीन गुणे चार, यहाँ से देखिए एक दो तीन हो गया, फिर एक दो तीन चार, तीन गुणे चार। तो दोस्तों आपको आई होप समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जो दूसरे इसमें पूछा है। क्या पूछ रहा है? अवयवों की संख्या। दोस्तों अवयवों की संख्या, तो अवयवों की संख्या जो हम निकालेंगे वही यम गुणे एन का हम टोटल गुणा करके लिख देंगे। हाँ दोस्तों पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या का आपस में गुणा करके जितना आएगा वही लिख देंगे, उतने अवयव होंगे। दोस्तों तब कितना तीन गुणे चार, तीन चौक बारह, आप यहाँ से देखिए बारह अवयव होंगे। कैसे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। दोस्तों आपको ये भी समझ में आया होगा।
जो क्वेश्चन है समझ में आया कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे सभी के पास वीडियो पहुंच सके। चलिए दोस्तों तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है उसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। पूछ रहा आव्यूह A one three A two one A three three A two four A two three का इसका मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों इसका मान ज्ञात करने के लिए लिखेंगे कि माना, यही पूरा लिखना है, पहले इसको लिखिए आप। दोस्तों इसको हम लिख चुके हैं, चलिए देखिए ये संख्या ये वाला जो भाग है हम इसको लिख लिए हैं। दोस्तों माना इसके बराबर ये, हाँ दोस्तों A one one A one two यानी कि पहले पंक्ति का पहला, पहले पंक्ति का दूसरा नंबर, पहले पंक्ति का तीसरा, पहले पंक्ति का चौथा। हाँ दोस्तों पहले पंक्ति का पहला ये, पहले पंक्ति का दूसरा ये, पहले पंक्ति का तीसरा ये, पहले पंक्ति का चौथा ये। इसी प्रकार दोस्तों दूसरे पंक्ति का पहला ये, ऐसे दोस्तों हम लिखे हैं। चलिए दोस्तों अब पूछ रहा है ये क्या पूछ रहा है इसमें देखिए आप यहाँ से अब U A A one three A two one A three three A two four A two three इन सब का मान पूछा। चलिए इन सब का मान आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ए वन थ्री का पूछ रहा है, A one three one three यानी कि एक दो तीसरे नंबर पे एक दो तीन क्या है उन्नीस है, उन्नीस। फिर दोस्तों चलिए देखते हैं अगला क्या पूछ रहा है, ए टू वन, तो ए टू वन लिखिए, ए टू वन देखिए टू वन पैंतीस है, यहाँ टू वन देख ले रहे हैं, यहाँ पर क्या है उसके स्थान पैंतीस है। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं ए क्या है थ्री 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 थ्री, तो यहाँ पर एक थ्री थ्री यहाँ पर है तो यहाँ से यहाँ माइनस पाँच है। फिर दोस्तों अगला क्या है टू फोर, टू फोर देख लीजिए, टू फोर यहाँ पर लास्ट में दूसरा, तो लास्ट में बारह है। फिर दोस्तों चलिए देखते हैं अगला क्या है A two three, two three यहाँ पर है यानी कि ये। तो दोस्तों ये हमारा पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे सभी के पास पहुँच सके। दोस्तों ऐसे ही हम आपको एक शानदार तरीके से बताते रहेंगे जिससे कि आपको हर प्रश्न आसानी से समझ में आ सके। और दोस्तों जो प्रश्न न समझ में आए हमें कमेंट बॉक्स में आप लिख के बता सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों स्क्रीन पर देखिए दूसरा क्वेश्चन आ चुका है, तो दूसरा क्वेश्चन चलिए पढ़ते हैं। यदि किसी आव्यूह में 24 अवयव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या है? हाँ दोस्तों संभव कोटियां पूछ रहा है। यदि इसमें 13 अवयव हो तो कोटियां क्या होगी? 24 अवयव की कोटियां पूछ रहा है और 13 अवयव की कोटियां, संभव कितनी कोटि हो सकती है? दोस्तों कितने तरीके से हम इसको लिख सकते हैं, कितने कोटि से। तो चलिए दोस्तों हम इसको आपको भी बताते हैं अच्छे तरह से। तो चलिए देखिए थोड़ा लिखिए 24, यहाँ पर 24 अवयव पूछ रहा है तो लिखिए 24 अवयवों में निम्नलिखित कोटि हो सकते हैं।
निम्नलिखित कोटि हो सकते हैं, हो सकते हैं। तो दोस्तों देखिए कौन से कोटि हो सकते हैं, आप ध्यान से देखिए। कोटि हम किसके रूप में लिखते हैं, यम गुणे यन के। हाँ दोस्तों, यहाँ से देखिए कोटि जो लिखते हैं यहाँ से यम गुणे यन के रूप में लिखते हैं। किसके रूप में लिखते हैं, यम गुणे यन के। हाँ तो दोस्तों यम गुणे यन के रूप में लिखते हैं। देखिए दोस्तों जैसे वो था तीन चौक बारह, तीन गुणे चार के रूप में लिखेंगे तीन चौक बारह। तो कितने अवयवों की संख्या इसमें है, अवयवों की संख्या कितने हैं, बारह है। और आव्यूह की कोट तीन गुणे चार प्रकार का लिखा गया था। तो इसमें पूछ रहा है कितनी संभव हो सकते हैं। तो दोस्तों कितने हो सकते हैं, चलिए हम आपको बताते हैं एक शानदार तरीके से। आप बस इसी का ना एक गुणनखंड करिए, जैसे कि गुणनखंड करते जाइए करते जाइए, यानी कि दो भागों में सिर्फ डिवाइड करना है। इसमें दो भागों में गुणा करना है। जब दो भागों में गुणा करेंगे, गुणा करने पर चौबीस आना चाहिए, वही हमारा कोट निकलते चले जाएगा। चलिए हम बताते हैं। जैसे कि चौबीस है तो हम इसको लिख सकते हैं एक गुणे चौबीस, चौबीस का नाम चौबीस। हाँ दोस्तों, फिर क्या लिख सकते हैं, दो भागों में करना है सिर्फ, दो गुणे बारह, बारह दूना चौबीस। दोस्तों इसी प्रकार तीन गुणे आठ, तीन अठे चौबीस। इसी प्रकार चार गुणे छः, फिर पाँच से तो भाग होगा ना, चौबीस आएगा नहीं, फिर छः गुणे चार, छः चौक चौबीस, सात से तो होगा नहीं चौबीस, फिर आठ से आठ त्रिक चौबीस, फिर नौ से तो होगा नहीं, और फिर दस से भी नहीं होगा, तो यानी कि बारह से होगा, बारह दूना चौबीस, फिर क्या होगा चौबीस एक करना चौबीस, चौबीस गुणे एक। हाँ दोस्तों, तो ये जो होगा क्या होगा हमारा कोटि, यही हमारे संभव कोटि हो सकते हैं। और इसी प्रकार दोस्तों तेरहवा जो सॉरी तेरह बोला है, तेरह का निकाल लेते हैं। तेरह क्या हो सकता है, तेरह एक अभाज्य संख्या है, ये सिर्फ एक से डिवाइड होगा और तेरह से। हाँ दोस्तों एक तेरह में तेरह, तेरह का नम तेरह, इसकी कोटि संभव एक गुणे तेरह, तेरह गुणे एक हो सकती है। और इसकी दोस्तों एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ तरीके से हम इसको लिख सकते हैं और इसको दोस्तों दो तरीके से लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, आपका तीसरा क्वेश्चन आ चुका है। यदि किसी आव्यूह में 18 अवयव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या है, यदि इसमें 5 अवयव हो तो कोटियां क्या होगी। हाँ दोस्तों, तो आप लिखेंगे 18 अवयवों में निम्नलिखित कोटि हो सकती हैं। अब 18 अवयवों में जो कोटि हो सकती है उसको लिखिए एक गुणे अठारह, फिर क्या करेंगे दो नवा अठारह। हाँ दोस्तों, कोटि यही होता है, यम गुणे एन के रूप में लिखना है। और ये तो अवयवों की संख्या दे दिया है, यानी कि हम इसका मतलब आप कुछ समझ नहीं रहे हैं क्या, जैसे कि हम ये बनाएंगे तो उसमें कितने अवयव भर सकते हैं ना, वो पूछ रहा है।
तो चलिए अभी हम बताते हैं। देखिए आपको पहले हम यहाँ पर रफ कार्य बता दे रहे हैं। अवयव की संख्या पूछ रहा है ना, जैसे कि यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, तो दोस्तों यही अवयव एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें छः अवयव हैं। तो ऐसे दोस्तों ना अठारह अवयव भरना है। तो पूछ रहा है कितनी प्रकार की कोटि बनाई जा सकती है, कितनी संभव कोटि हो सकती है। जैसे कि कहने का मतलब ये है कि कोटि ऐसे भी ये छः है ना, तो छः जैसे कि एक दो ऐसे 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 छः ये भी है, तो ऐसे भी हो सकता है ना। यानी कि क्या हो सकता है, ये एक दो तीन पंक्ति है, ए थ्री और एक दो स्तंभ है, ए टू। दो दोस्तों ये तीन गुणे दो का हो सकता है ना, और ये किस कितने का है, दो तीन का है, दो गुणे तीन का हो सकता है। और दोस्तों देखिए एक बार फिर छः करना है तो हम एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये कितने हो जाएगा, एक गुणे ये छः हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों आप कर सकते हैं। इसका मतलब ये है एक गुणे छः बोलेगा तो ऐसे लिखेंगे, और दो गुणे तीन बोलेगा तो ऐसे लिखेंगे, और दो तीन गुणे दो यानी कि जो ये पहला रहेगा तो दोस्तों ये पंक्ति होगा, और ये स्तंभ कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, ये स्तंभ होगा। ये पहला जो पंक्ति होगा एक दो, और ये स्तंभ होगा एक दो एक दो तीन, ये स्तंभ होगा। इसलिए दोस्तों ऐसे ही एक दो तीन पंक्ति है, ये एक दो स्तंभ है। इस प्रकार दोस्तों आप समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों दो नौ अठारह, इसके बाद फिर तीन से कटेगा, ये तीन छः अठारह हो जाएगा। फिर किससे कटेगा, तीन से कटा, और इसके बाद फिर छः से भी कटेगा, ये छः तिरिक अठारह हो जाएगा। फिर इसके बाद फिर ये नौ से कटेगा, नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, और फिर अट्ठारह कटेगा, अठारह करना अठारह। इस प्रकार दोस्तों पूछ रहा है कितने, पाँच का, तो पाँच का भी निकाल लीजिए। पाँच तो एक अभाज्य संख्या, एक और पाँच से कटेगा, पाँच और एक से कटेगा। तो दोस्तों I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। दोस्तों जो क्वेश्चन है समझ में आया कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thanks for watching this video.